हेलो दोस्तों, तो अभी जो नया backup का एक ऑप्शन अपडेट आया है Dream11 में, तो उसका किस तरह से यूज़ करना है और कैसे जो है वो काम कर रहा है, कैसा जो आपको देखने को मिल रहा है, इसको जो हम लोग डिटेल्स में जो है एक बार चर्चा करते हैं और ताकि आप जो है इसका बेनिफिट उठा सको। देखो जो भी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे अपडेट आ रहा है, अगर आप उससे अपडेटेड रहोगे और बेनिफिट उठाओगे तो ज़्यादा ही बढ़िया रहेगा आपके लिए कि एक अच्छा Team जो है आप तैयार कर पाओगे। अब देखो ये चीज़ जो है किसके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, जो backup वाला ऑप्शन है कि जैसे बहुत सारे लोग हैं जो कि Team बना के लगा के छोड़ दिए गए, कोई भी लीग में कोई भी कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लिए और उस कॉन्टेस्ट के बाद जब वो ज्वाइनिंग हो जाता है तो जैसे अब क्या होता है, टॉस के बाद जो है वो आ जाता है कि हाँ ये प्लेयर खेल रहा है, लेकिन अगर टॉस के बाद भी अगर आप जो है वो उसे सही नहीं कर पाए कि कौन कौन सा प्लेयर खेल रहा है और आपने जो भी Team में लिया था वो नहीं जो है खेल पा रहा है, तो वैसे सिनेरियो में जो है अब backup का जो है वो रोल आएगा। Backup में जो है आपको ऑप्शन मिलता है कि आप जो भी Team बनाते हो उसमें चार backup प्लेयर रख सकते हो और वो चार backup प्लेयर ये करेगा कि जो भी प्लेयर जो है आपके जो भी Team सेलेक्ट किया उसमें नहीं खेल रहा है तो उसमें से जो है उस वाले प्लेयर को हटा के रिमूव करके जो भी आपने backup लिया है उसको जो है वहाँ पे इंक्लूड कर देगा। अब इससे ये होगा कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे कि backup वाला जो ऑप्शन रहेगा वो आपके प्लेइंग इलेवन में आ जाएगा, यानी कि जो आपने Team सेलेक्ट किया है वो आपके Team में आ जाएगा। अभी ऑर्डर वाइज से आपने जिसको पहले सेलेक्ट किया होगा वो पहले नंबर पे आएगा, जो दूसरे पे सेलेक्ट किया होगा वो दूसरे नंबर पे आएगा। तो इसको किस तरीके से यूज़ करना है, कैसे बनाना है, उसको जो हम लोग आज सीखते हैं। तो सबसे पहले अगर देखते हैं हम लोग, तो चलो ये जो मैच है इस मैच का जो हम लोग एक Team क्रिएट कर लेते हैं और इस Team में हम लोग क्या करते हैं कि ऐसे प्लेयर जो कुछ लेते हैं जो कि हमें पता है कि ये प्लेइंग इलेवन में नहीं हो सकता। जैसे कि अभी हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे किसान किशन को ले लिया और यहाँ पे जो है आपको जगदीशन को ले लिया। इसके अलावा हम लोग यहाँ पे रोहित को ले लेते हैं, राणा को, इसके अलावा जो है रिंकू सिंह को ले लेते हैं और एक जो हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं जेसन रॉय को और एक जो हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं मनदीप सिंह को। हमें पता है कि मनदीप सिंह जो है प्लेइंग इलेवन में नहीं रहने वाले, जेसन रॉय के चांसेस भी जो है वो है वैसे प्लेइंग इलेवन में, लेकिन हमने ले लिया है यहाँ पे कि ये प्लेइंग इलेवन में जो है वो रहेंगे। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ऑलराउंडर में, तो ऑलराउंडर में हम लोग ले हैं नरेने को ले लेते हैं, रसल भी इंजर्ड है अभी के लिए, सेलेक्ट कर लेते हैं, अगर होंगे तो होंगे, नहीं होंगे तो कोई बात नहीं है। डेविड वीसी को ले लिया क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि हमारा जो प्लेयर्स है वो जो है कैसे इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। अब हमारे पास बचा है एक बॉलर का ऑप्शन, तो हम लोग यहाँ पे वरुण चक्रवर्ती को या पीयूष चावला को ले लेते हैं, किसी को भी सेलेक्ट कर लिया, हमारा Team जो है वो बन गया। हमने captain vice captain Rinku Singh को कैप्टन बना दिया, रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन बना दिया। ये बस एक डेमो Team बना रहे हैं ताकि जो है आपको यहाँ पे दिखा सके। अब देखोगे आपकी जो Team बनने के बाद होती है वो कुछ इस तरीके से नज़र आ जाती है। ये मैं Team ऐसे नहीं बना रहा हूँ, ये Team आप कहीं यूज मत करना, ये मैं बस आप लोगों को जो है ऐसे समझाने के लिए बना रहा हूँ टीमें। अब यहाँ पे जब हमने ये टीमें बना दिया, इसको जो है इस Team को जो है मैं क्या करता हूँ कि अब यहाँ पे सेव कर देता हूँ। अब मैंने जब यहाँ पे सेव कर लिया तो इस Team को देखोगे कि अब हम इस Team को देखेंगे तो यहाँ पे जो है backup ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब देखोगे जो भी मैंने अभी तक टीमें बनाई है इसमें देखो ये क्या है, backup ऑप्शन करने का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे क्या है तो backup जो है वो ऑप्शन ऐड करने का आ रहा है। यहाँ पे जो है अप टू चार backup जो है वो ऐड कर सकते हैं। तो अब ये backup कैसे ऐड करेंगे, किस तरीके से जो है यूज होगा, इसको जो हम लोग देखते हैं सबसे पहले।
तो हम लोग क्या करते हैं कि जो हमने Team बनाया उस पर हम लोग backup ऐड करते हैं। अब देखो backup B one, B two, B three, B four दिया हुआ है। अब देखो यहाँ पे प्रायोरिटी बेसिस पे जो है वो दिया हुआ है कि किस तरह ऑर्डर में जो है लगेगा। बी वन जो है वो पहले आएगा, बी टू जो है वो बाद में आएगा और बी थ्री जो उसके बाद आएगा और बी फोर जो है वो सबसे लास्ट में आएगा। यानी कि अगर आप चाहते हो कि कौन जो है आपके लिस्ट में पहले आए तो आप उसको जो है आपको बी वन बनाना है और उसको जो है आप स्विच करके भी बना सकते हो। तो सबसे पहले अपने प्लेयर को खोजो और उसको जो है सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है कि पहले बी वन के ऑप्शन पे जो है डालना है। अब हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे हम लोग पता है कि हमने जो Team बनाया है, हम चाहते हैं कि अगर उसमें से कोई नहीं चलेगा तो उसके बाद से हम किसको लेना पसंद करेंगे। तो हमने जो है यहाँ पे बी वन में तिलक वर्मा को डाल दिया है। बी टू की अगर हम लोग बात करें तो बी टू में जो हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं गुरबाज को और बी थ्री में हम लोग डाल देते हैं शार्दुल ठाकुर को और बी थ्री में जो हम लोग क्या कर रखते हैं यहाँ पे वेंकटेश अय्यर को। तो ये जो हमारे चार प्लेयर जो है वो ऐड हो गए। अब यहाँ से आप इसे रिमूव भी करना चाहते हो तो कैसे रिमूव कर सकते हो, तो यहाँ से जाके जो है आप ऐसे रिमूव कर सकते हो और फिर से उसकी जगह जो है कोई और प्लेयर आप इस तरह से चाहो तो डाल सकते हो। उस तरह आप बी वन भी रिमूव कर सकते हो और बी वन की जगह किसी और को चाहो तो किसी और को डाल सकते हो। जैसे हमने जो है वो यहाँ पे जो फोर है उसको अय्यर को डाल दिया और यहाँ पे जो है गुरबाज जो है वो आपको बी वन में दिख रही है। तो इस तरीके से जो है आप अपने प्लेयर को एक्सचेंज कर सकते हो, सबको हटा सकते हो और उसके बाद से जो है आप सबको करके एक एक करके जो है वो आप ऐड कर सकते हो, जैसे जिस ऑर्डर में भी आप चाहते हो और जिसको भी चाहते हो कि आपको कौन सा फर्स्ट रहे कौन सा सेकेंड रहे, उसके हिसाब से आप यहाँ पे जो है वो ऐड कर सकते हो अपने सारे प्लेयर्स। अब देखो ये रूल जो है वो रूल क्या कहता है, उस रूल्स को जो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये जो है आपको यहाँ पे वीडियो है जो कि आप देख सकते हो, समझ सकते हो कि किस तरीके से जो है आपको ये काम करेगा और ये जो है आपको प्लान बी की तरह जो है आपको कह सकते हो कि ये आपको यूज होगा। अब ये चार backup जो होंगे, ये चार backup जो है क्या करेंगे कि आपके फैंटेसी इलेवन में जो भी जो है प्लेइंग इलेवन में आएगा, ऐसा नहीं है कि अब जो है जैसे इम्पैक्ट प्लेयर का रूल है तो इम्पैक्ट प्लेयर अगर आपकी Team में रहता है तो वो उसे छेड़छाड़ नहीं करेगा, इम्पैक्ट प्लेयर को जो है वो आपको Team में रहने देगा और इम्पैक्ट प्लेयर के अलावा जो भी Team में होगा वो जो है आपको यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। अब देखो किस प्लेयर को जो है आप यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हो, तो जो भी अनअनाउंस प्लेयर होगा या सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स होगा, सब्स्टिट्यूट प्लेयर जो होगा क्या होंगे कि वो जो है एलिजिबल है रिप्लेसमेंट के लिए और इसके अलावा जो है आपको जो भी अनअनाउंस प्लेयर होंगे वो भी जो है यहाँ पर रिप्लेस हो जाएंगे, वो तो मतलब मस्ट है कि वो जो है रिप्लेस हो जाएंगे। और ऑर्डर क्या होगा, तो ऑर्डर वहीं B one, B two, B three के ऑर्डर में होगा। और backup के लिए जो है वाइस कैप्टन, कैप्टन कह सकते हैं कि अगर आप देखो जो है ऐसा हो सकता है कि अगर आपका जो प्लेयर्स है उसमें से जो है अगर आपने ऐस, किसी ऐसे को वाइस कैप्टन बनाया है, कैप्टन बनाया है जो कि रिप्लेस हो जा रहा है और या है जो कि उसमें से क्या है कि आपको जो है आ, ऐसा लग रहा है कि वो प्लेयर जो है वो नहीं खेल रहा है, तो क्या उसे रिप्लेस कर पाएंगे कि नहीं कर पाएगा। तो देखो कैप्टन वाइस कैप्टन को जो है वो किस तरीके से रिप्लेस कर पाएगा कि अगर सबसे पहले जो है वो आपका जो backup प्लेयर है पहला, उसको जो है अगर कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों नहीं खेल रहे हैं, यानी कि मान लो जैसे मैंने जो है किसी को कैप्टन बनाया और कैप्टन भी नहीं खेल रहा है, वाइस कैप्टन भी नहीं खेल रहा है, तो आपने जो backup रखा है उसका बी वन का जो पहला backup होगा उसको वो कैप्टन बना देगा और जो बी टू होगा उसको जो है वो वाइस कैप्टन बना देगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको नहीं पता है किसी लीग में कि जो है आपको किस तरीके से backup रखना है, तो उसको जो है आपको ध्यान रखना है कि जो backup आप रख रहे हो उसी ऑर्डर में रखो, बाकी बाद में जो है आपको किसी तरह का जो है टीम में नुकसान ना हो। तो ये जो है इसके टोटल्स अभी के लिए जो है रूल्स हैं, जो कि बहुत ही सिंपल रूल्स है, बहुत ही ईजी रूल्स है, जिसको आप समझ सकते हो और अपने backup प्लेयर जो है आप ऐड कर सकते हो। और एक बार ऐड करने के बाद ऐसा नहीं कि आप इसे एडिट नहीं कर सकते हो, कर सकते हो। और ख़ासकर ये उन लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है जो लोग की टीम लगा के भूल जाते हैं कि हाँ वो जो है वो टीम लगा दिए भूल गए, और बाद में जब लीग कॉन्टेस्ट खत्म हो जाता है उनको पता चलता है कि उनके दो प्लेयर जो है वो टीम में ही नहीं थे, वो खेल ही नहीं रहे थे। तो ऐसे सिनेरियो में उनका backup प्लेयर जो होगा वो काफ़ी यूजफुल हो सकता है ऐसे सिनेरियो में, और उन्हीं के लिए जो है ये चीज़ें बनाई गई है। और ख़ासकर जो लोग एक्टिव रहते हैं वो तो जो है अपनी टीमें मॉडिफाई करते रहते हैं, तो उनके लिए जो है यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर एक बार आप टीमें बना देते हो और चाहते हो कि आपको जो है सारे टेंशन हट जाओ, बस अपने आप जो है टीमें लग जाए, खेल जाए, तो ये backup प्लेयर का ऑप्शन जो है आप यूज़ कर सकते हो, जहाँ पर आपके backup प्लेयर जो है वो सब्सटीट्यूट होते रहेंगे, जो है वो रिप्लेस होते रहेंगे। तो इस केस में जो है आपके लिए काफ़ी बेनिफिट जो है वो हो सकता है और इससे आप एक अच्छा स्ट्रॉन्ग टीम बना सकते हो, खेल सकते हो। तो ये जो है बहुत ही छोटा सा रूल था जो कि आपको अब समझ में आ गया होगा। इसलिए अभी आपको और भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और साथ में अगर आप Dream11 के लिए जुड़ रहे हो तो आप squading11 Telegram पे जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक मिल जाएंगे जहाँ से आप जुड़ सकते हो और वहाँ से जो है आपको सारे डिटेल्स मिल जाते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।